नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे एक और नए वीडियो में। दोस्तों, पंजाब के खिलाफ हार के बाद RCB टीम के डायरेक्टर Mike heson ने virat kholi को लेकर बहुत बड़ा बयान दिया है। उनके बयान से ऐसे कयास लगाए जा रहे हैं शायद से virat kholi आखिरी मैच में एक अच्छी पारी खेलेंगे और RCB टीम को हर हाल में मैच जितवाएंगे और जो भी रास्ते बचे हुए हैं RCB टीम के प्लेऑफ में जाने के लिए उसके लिए पूरा प्रयास करेंगे। तो क्या कुछ कहा है Mike heson ने, इसके बारे में सारी जानकारी मैं आपको आगे इस वीडियो में देने वाला हूं। तो भाइयों, अगर आप भी RCB के फ़ैन हो तो वीडियो को दिल से एक लाइक कर दीजिए। वहीं दोस्तों, हमारे चैनल पर नए हो तो इसे याद से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा लीजिएगा ताकि ऐसी ही डेली अपडेट्स आप तक हमेशा पहुंचती रहे। Only RCB के नाम से हमारा Telegram Channel भी है, अगर उसे ज्वाइन नहीं किए हो तो याद से ज्वाइन कर लो। वहाँ भी आपको RCB टीम से जुड़ी और cricket की हर एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ लगातार मिलती रहेगी। तो भाई वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी, फटाफट जाइए वहाँ पर उसे भी ज्वाइन कर लीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। IPL 2022 का 15वां सीजन RCB टीम के पूर्व कप्तान virat kholi के लिए किसी भी भयावह सपने से कम नहीं गुजर रहा है। इस सीजन virat kholi के बल्ले से रन नहीं निकल रहे हैं, वह तीन बार पहली गेंद पर भी आउट हो चुके हैं। वहीं सिर्फ दो बार ही 40 प्लस स्कोर बना पाए हैं। इस बीच RCB टीम के cricket निर्देशक Mike heson की कोहली की खराब फॉर्म पर प्रतिक्रिया सामने आई है। Mike heson ने कहा है कि कोहली का IPL 2022 में खराब फॉर्म जारी है, लेकिन तकनीकी रूप से वह अच्छे टच में दिखाई दे रहे हैं। उनको लगता है कि virat kholi के बल्ले से जल्द ही एक बड़ी पारी आने वाली है। बता दें कि शुक्रवार को 210 रनों के विशाल लक्ष्य का पीछा करते हुए कोहली एक बार अच्छी शुरुआत को भुनाने में नाकाम रहे और चौथे ओवर के कगिसो रबाडा की गेंद पर चौदह गेंदों पर बीस रन बनाकर आउट हो गए। यानी कि उन्हें शुरुआत अच्छी मिली थी, कुछ शॉट्स भी अच्छे खेले, मगर दोस्तों अचानक से एक गलत शॉट खेलकर वो आउट हो गए। हेसन ने आगे कहा कि virat kholi RCB के लिए सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी रहे हैं, वह एक अविश्वसनीय खिलाड़ी हैं। हाँ, इस सीजन में उन्होंने पर्याप्त रन नहीं बनाए हैं, लेकिन मुझे यकीन है कि वह जल्द ही बड़ी पारी खेलेंगे। उन्होंने पंजाब के खिलाफ मैच में अच्छी शुरुआत की, लेकिन वह अपनी पारी को आगे बढ़ाने में नाकाम रहे। हेसन ने कहा कि कोहली बदकिस्मत रहे हैं, जिसका मतलब है कि वह गलत तरीकों से आउट हो रहे हैं और यही कारण है कि हम चौवन रन से हार गए हैं। दोस्तों, IPL 2022 में तेरह मैचों में virat kholi ने उन्नीस दशमलव छः सात की औसत के साथ और एक सौ तेरह दशमलव चार छः के स्ट्राइक रेट के साथ सिर्फ दो सौ छत्तीस रन वह बना पाए हैं। इस सीजन वह तीन बार गोल्डन डक पर आउट हो चुके हैं, वहीं उनका सर्वाधिक स्कोर अट्ठावन रन का रहा है। कोहली के आईपीएल करियर का यह सबसे खराब सीजन गुजरा है। इससे पहले उन्होंने अपने पहले आईपीएल सीजन यानी IPL 2010 में सत्ताईस दशमलव नौ शून्य की औसत के साथ तीन सौ सात रन बनाए थे। अब दोस्तों, अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। थी हमारी वीडियो Mike heson के बयान को लेकर कोहली के ऊपर। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अपना बहुत ख्याल रखिएगा। Thanks for watching दोस्तों।